Six steal. Oh, no. Seth Hopkins and Henry.
Oh my God. Oh my God.
Oh my God.
Oh my
अब देखो, हर किसी को पता है elimination chamber तो बहुत जल्दी आने वाला है। कई बार लोगों को लगता है कि भाई जो elimination chamber है वो पूरे साल के पेपर व्यू में से सबसे ज़्यादा खतरनाक पेपर व्यू है। चाहे हम बात करें लैडर मैच की, मनी इन the bank की, चाहे हम बात करें हेल इन अ सेल की, चाहे हम बात करें केज मैच की, जो elimination chamber मैच है वो सबसे ज़्यादा खतरनाक है। बट ऐसा नहीं है। काफ़ी सारे फैंस का कहना है कि भाई elimination chamber जैसे पेपर व्यू को बंद करा देना चाहिए। जी हाँ, मैं गलत नहीं बोल रहा, ऐसा काफ़ी सारे लोग कहते हैं, WWE यूनिवर्स के बंदे कहते हैं। बट ऐसा क्यों कहते हैं, आज मैं आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूँ कुछ ऐसी पांच चीज़ें कि क्यों elimination chamber सबसे ज़्यादा खराब पेपर व्यू कहलाया जाता है। क्या आपका इस बारे में क्या ओपिनियन होगा, आप नीचे कमेंट्स में बताना। और आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी, कुछ ऐसी नई बातें आपको पता चलेंगी जो हो सकता है आपको ना पता, तो वीडियो को आप जरूर एंड तक देखना। मेरा नाम है ध्रुव, आप देख रहे हो wrestling Verse और ऐसी बहुत सारी वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहूँगा, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जो पांचवें नंबर पे चीज़ आती है वो है भाई प्रेडिक्टेबिलिटी ऑफ अ मैच। अब देखो, बहुत सारे फैंस का ये कहना है कि जब elimination chamber रेसलमेनिया से कुछ टाइम पहले होता है तो बिल्कुल Predictable होता है कि भाई जोन सा बंदा चैंपियनशिप को डिफेंड करने के लिए आ रहा है पांच बंदों के अगेंस्ट, वही बंदा रिटेन करके जाएगा।
Bryan back up, knee to the face. Bryan retains his title.
मैं आपको एक और फैक्ट भी बता देता हूँ, पिछले दस सालों में सिर्फ ऐसा एक बार हुआ कि एक जो चैंपियन है वो अंदर गया हो और वो बंदा हार के वापस आया, वरना हर बार चैंपियन ही रिटेन करके आता है। और ऐसा हुआ था भाई जॉन सीना के केस में। ये बहुत ही बड़ा फैक्ट है और ये मेरे ख्याल से प्रूफ भी है कि भाई क्यों हर बंदा चाहता है कि भाई ये जो चैंपियनशिप वाला मैच है इसको बिल्कुल हटा दिया जाए और ये वाला मैच ऐसा ना हो। बाकी आपका क्या ओपिनियन है, क्या आप चाहते हो कि जो चैंपियनशिप मैच है वो ऐसे ही elimination chamber में होता रहे या फिर ना हो? आप नीचे कमेंट्स में बता सकते हो। हम चलेंगे चौथी चीज़ की तरफ और चौथे नंबर पर जो चीज़ आती है वो है भाई chance to enter the match last. अब देखो, ये बेसिकली पिछले कुछ सालों में WWE ने इंट्रोड्यूस किया है, कुछ एक बंदे को ऐसी स्पेशल अपॉर्चुनिटी मिलेगी कि भाई वो बंदा जो है एंड में आएगा रिंग में। अब आपको पता है भाई जो दो बंदे हैं वो स्टार्ट करेंगे मैच को, बाकी चार बंदे जो है पॉड के अंदर खड़े रहेंगे और हर पाँच पाँच मिनट में एक एक पॉड खुलेगा। तो पिछले कुछ सालों से WWE ने ये वाला फैक्ट इंट्रोड्यूस करा कि भाई एक बंदा जिसको स्पेशल अपॉर्चुनिटी मिलेगी वो बंदा भाई लास्ट में आ सकता है। अब देखो, काफ़ी बार ऐसे लोग कहते हैं कि ये वाला जो चीज़ है ये सरप्राइज एलिमेंट को मार देती है। जो सरप्राइज एलिमेंट मिलना चाहिए भाई आप कौन सा बंदा आने वाला है वो बिल्कुल खत्म हो जाता है, क्योंकि हर बंदे का उन्हें पता होता है और एटलीस्ट एक बंदे का तो पता होता है कि भाई ये बंदा एंड में ही आएगा। तो ये चीज़ मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा खराब होती है और फैंस का भी यही कहना है। तीसरे नंबर पर जो चीज़ आती है वो है भाई आउटसाइड Interference. कई बार ऐसा होता है कि भाई एक बंदा जो elimination chamber मैच के अंदर लड़ रहा होता है, elimination chamber के अंदर लड़ रहा होता है, उसके पार्टनर्स, उसके टैग टीम पार्टनर्स या फिर उसका मैनेजर जो है रेफरी से चाबी लेता है और उसको खोल के, गेट को खोल के अंदर घुस जाता है
Oh my God, the Wyatts are in the chamber. How did they get in the chamber?
और अटैक कर देता है बाकी सबके ऊपर। अब मुझे नहीं पता ये खराब क्यों है, इसमें थोड़ा सा फन आता है, थोड़ी सी किक मिलती है, लेकिन हाँ कई बार ये थोड़ा सा इरिटेटिंग भी लग जाता है। कई बार जब यहाँ पे हील सुपरस्टार होता है उसके मैनेजर्स वगैरह आ जाते हैं, उसके जो जितने पार्टनर्स है वो अंदर आ जाते हैं और वो बाकी सारे बंदों पर जो है अटैक करने लग जाता है। वो कई बार इरिटेटिंग हो सकता है बट हर बार भी नहीं। मुझे कई बार ये एंटरटेनिंग भी लगता है। बाकी आपको क्या लगता है आप नीचे कमेंट्स में बता देना। अब जो दूसरे नंबर पे जो चीज़ आती है वो मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये है भाई Overdominance by a certain wrestler. अब इसका मतलब ये हुआ कि भाई एक बंदा आता है और वो बाकी सारे बंदों को पेलता हुआ चले जाता है। ऐसा हमने भाई ब्रॉन स्ट्रोमन के केस में देखा है, ऐसा हमने शेना बेजलर के केस में भी देखा है। इन दोनों के पास बेसिकली एक रिकॉर्ड है कि भाई इन्होंने सबसे ज़्यादा बंदों को एलिमिनेट किया elimination chamber में से, जो कि है पांच बंदों को एलिमिनेट करना। और ये मेरे ख्याल से ब्रॉन स्ट्रोमन पे थोड़ा बहुत ठीक भी लगता है, बट शेना बेजलर पे उतना भी ठीक नहीं लगा। अब देखो ये चीज़ जो है एक ही चीज़ प्रूफ करके देती है कि भाई जो बाकी सारे बंदे हैं वो एक रेसलर के आगे बिल्कुल बच्चे हैं, क्योंकि एक रेसलर ने भाई सबको तोड़ दिया, सबको फोड़ दिया। तो मेरे ख्याल से ये वाली चीज़ जो बहुत ज़्यादा खराब है और भाई हर फैन का भी यही कहना है। ऐसा बहुत सारी वेबसाइट्स और ऐसी बहुत सारे आर्टिकल्स में लिखा हुआ है कि भाई ये चीज़ बहुत ज़्यादा खराब लगती है फैंस को और कोई भी बंदा इस चीज़ से जो है बिल्कुल खुश नहीं होता। स्पेशली मुझे अभी भी याद है जब शेना बेजलर ने ऐसा करा था तो भाई बहुत सारे लोग जो उनसे अपसेट हो गए थे। आपका क्या ओपिनियन है आप नीचे कमेंट्स में बता देना। पहले नंबर पर जो चीज़ आती है वो है भाई it's not even hardcore anymore. इसका ये मतलब हुआ कि भाई जो अब हम elimination chamber के मैचेस देखते हैं वो पहले के मुकाबले भाई 10 से 15% भी नहीं है। एक्चुअल में क्या होती है भाई डोमिनेंस, एक्चुअल में क्या होता है भाई हार्डकोर, आपको अगर जानना है तो आप पहले के elimination chamber मैचेस देखो 2002, 2003, 2004 के, आपको लिटरली पता चलेगा भाई लोगों को कितना खून निकलता था, तो कि लोगों को कितनी ज़्यादा मतलब मज़े आ रहे होते थे उस टाइम पे देखने में और कितनी ज़्यादा ब्रूटैलिटी होती थी। अब के मैचेस में उतनी ज़्यादा ब्रूटैलिटी नहीं होती और इसका एक बहुत ही बड़ा मेन रीज़न ये है कि भाई WWE अब पीजी एरा में आ चुका है, मतलब पीजी के अंदर आ चुका है, वो थोड़ा बच्चों के लिए ज़्यादा कंटेंट बनाता है। पहले ऐसा नहीं होता था, पहले बहुत ज़्यादा ब्रूटैलिटी दिखाई जाती थी, लेकिन मेरे ख्याल से ज़्यादा जो मतलब जो फन होता है, जो मतलब मज़े आते हैं उसको थोड़ा सा कम कर देता है और मेरे ख्याल से ये चीज़ बदल देनी चाहिए। बट ऐसा WWE नहीं करने वाला, क्योंकि अगर वो पीजी एरा के अंदर रहता तो उनके पास बहुत ज़्यादा ऐसे ब्रांड डील्स रहेगी अगर वो ज़्यादा ब्रूटल कंटेंट नहीं दिखाता है। आपने भी नोटिस करा होगा जैसे किसी बंदे को खून आने लगता है वो जो स्क्रीन है वो पूरी ब्लैक हो जाती है, तो इससे सबको ये पता चलता है कि भाई ये चीज़ जो है WWE नहीं दिखाना चाहता।
Steve. Oh my God! Oh my God!
ऑब्वियसली भाई जब elimination chamber जैसा नाम ही उसका इतना ब्रूटल है तो भाई उसमें थोड़ी बहुत तो ब्रूटैलिटी होनी चाहिए, वरना उसकी कोई भाई सेंस बनती नहीं है। वरना तुम नॉर्मली मैच करा लो, जब तुम केज का ढंग से यूज़ नहीं कर रहे, जब तुम हमें ब्रूटैलिटी नहीं दिखा रहे, तो भाई क्या मतलब हुआ इतने बड़े पेपर व्यू का। ये कुछ आज के पांच पॉइंट से मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी है। आप इनमें से कितनी चीज़ों पे एग्री करते हो और आपके क्या व्यूज़ हैं आप प्लीज़ नीचे कमेंट्स में बताना। वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पे पहली बार हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। और अगर आपको ये जानना है कुछ आपके फेवरेट WWE superstars जो मूवी में आ रखे हैं और आपको मेरे ख्याल से ना पता तो आप ये राइट वाली वीडियो जरूर देखना और आपको बहुत सारी नई चीज़ें पता चलेंगी। हम मिलेंगे भाई लोग नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।